Hello friends, welcome to A24knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आधार कार्ड की एक न्यू सर्विस के बारे में, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर है आपके आधार कार्ड में आप मोबाइल नंबर रजिस्टर करने के लिए जो रिक्वेस्ट है वो आप कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चेक करनी है, ये सारी जानकारी आपको फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगी। मैंने वहाँ पर सभी डिटेल्स आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में बताई हुई है, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है, तो जॉबरास्ता डॉट कॉम पर विजिट करके आप चेकआउट कर सकते हैं इससे रिलेटेड सारी जानकारी को, और आपको इससे रिलेटेड जितने भी लिंक है वो भी आपको मिल जाएंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स बात करेंगे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर कैसे रजिस्टर आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका कोई भी शॉर्टकट नहीं है, इसके लिए सिर्फ आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स एक है आपका यूआईडी सेंटर पर अपॉइंटमेंट लेकर और एक है आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के थ्रू। तो दो ऑप्शंस हैं आपके सामने, जिसमें से फ्रेंड्स आप दोनों ऑप्शंस का यूज कर सकते हैं चाहें तो। और इसमें फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए आपके पास जो आपका friends Indian post payment bank है, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपका मोबाइल नंबर अपडेट करने की जो सुविधा है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिल जाती है। आधार लिंक आप कर सकते हैं यहाँ पर, जिसमें फ्रेंड्स आपको इसकी जो ऑफिशियल पोर्टल है आईपीपीबी का, उसमें फ्रेंड्स आपको आना होता है आपके मोबाइल नंबर को यहाँ पर अपडेट करने के लिए। साथ में फ्रेंड्स आप आधार भी ले सकते हैं, अगर आपका जो चिल्ड्रन है वो पाँच साल से उम्र उसकी कम है तो आप उसका एनरोलमेंट भी करा सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स जो डोर स्टेप बैंकिंग का जो ऑप्शन है वो आपके सामने यहाँ पर ओपन होता है, जिसमें फ्रेंड्स आपको देखिए आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो है आधार में मोबाइल अपडेट का, तो आप आधार मोबाइल अपडेट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। आधार मोबाइल अपडेट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले नेम का टाइटल सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपका जो नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। नाम यहाँ पर एंटर करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका फ्रेंड जो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो आपको देना होगा। आपकी फ्रेंड्स मेल आईडी आप दे सकते हैं। आपका पूरा एड्रेस क्या है, एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू में आप एंटर करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पर देना है। ये एंटर करने के बाद आपका जो नीचे नियरेस्ट जो पोस्ट ऑफिस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आप जो भी पिन कोड एंटर करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर आपका नियरेस्ट जो भी पोस्ट ऑफिस है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। उसका जो फ्रेंड्स लिंक आईपीपी ब्रांच है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, उसका एड्रेस आपको मिल जाएगा। इसके बाद है एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट। तो फ्रेंड्स आप कोई भी फ्रेंड्स यहाँ पर रिक्वेस्ट यहाँ पर शो करना चाहें लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स रिक्वेस्ट आप लिख सकते हैं कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो अपडेट है आपके मोबाइल नंबर का वो आधार कार्ड में करना चाहते हैं, तो I want to update my mobile number in my Aadhaar card. इसके बाद आप यहाँ से एग्री करेंगे। एग्री करने के बाद जो भी एक कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना होगा और ये कैप्चा कोड फिल करने के बाद आप यहाँ से जो सबमिट का ऑप्शन है यहाँ से डाटा को सबमिट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए यहाँ पर आपको एक मैसेज मिलेगा, your submission has been successful, मतलब आपने जो रिक्वेस्ट दी है वो सबमिट हो गई है सक्सेसफुली। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ दिनों में आपके घर पर फ्रेंड्स एक डोर स्टेप पर आपके फ्रेंड जो जीडीएस है या पोस्टमैन है वो आता है और फ्रेंड्स वो आपके घर पर ही आपका फ्रेंड जो मोबाइल नंबर है आपके आधार कार्ड्स में वो फ्रेंड्स अपडेट वो कर देगा। तो ये फ्रेंड्स जानकारी आईपीपीबी की वेबसाइट से भी आप कर सकते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के माध्यम से। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ से कोई और ऑप्शन नहीं है। सेकेंड जो ऑप्शन होता है जो कि यूआईडी की ऑफिशियल वेबसाइट पर होता है, जहां से आप सिर्फ अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आप अपॉइंटमेंट लेकर जा सकते हैं आधार सेवा केंद्र पर। या तो आप यहां पर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले सकते हैं या डायरेक्टली आप किसी भी आधार सेवा केंद्र पर जा सकते हैं और वहां पर जाकर फ्रेंड्स आप ऑफलाइन तौर से आपका जो फ्रेंड्स बायोमेट्रिक है उसके थ्रू आप अपना मोबाइल नंबर या जो भी आप जानकारी अपडेट करना चाहें वो आप अपडेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे फ्रेंड्स आपको सबसे पहले बुक अपॉइंटमेंट करना होगा, आपका फ्रेंड जो भी सिटी लोकेशन है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, प्रोसीड कर देंगे बुक अपॉइंटमेंट करने के लिए। अब यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स फ्रेश आधार एनरोलमेंट आप कर सकते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ अपडेट कर सकते हैं, जेंडर, मेल आईडी, नाम, एड्रेस और फोटोग्राफ के बायोमेट्रिक अपडेट आप कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको आधार अपडेट का ऑप्शन मिलता है, या आप फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट अपडेट करना चाहें या आधार स्पेशल सर्विस लेना चाहें तो वो भी आप ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर देना होगा, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करके जनरेट ओटीपी आपको यहाँ से कर देना होगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो चार्जेस हैं आधार सर्विस के लिए, जिसमें आधार एनरोलमेंट या न्यू आधार जो है वो फ्री है। बायोमेट्रिक अपडेट विद या विदाउट डेमोग्राफिक अपडेट अगर आप करते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ रहती है, डेमोग्राफिक अपडेट के लिए पचास रुपये है, ई आधार कार्ड डाउनलोड या कलर प्रिंटआउट के लिए तीस रुपये है, डॉक्यूमेंट अपडेट के लिए पचास रुपये है, होम एनरोलमेंट सर्विस के लिए सात सौ रुपये यहाँ पर लगते हैं। तो ये फ्रेंड्स सुविधा जो अगर आप लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। अब आपको मोबाइल नंबर जो अपडेट करना है, नया मोबाइल नंबर, वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, जनरेट ओटीपी करेंगे, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। ओटीपी फ्रेंड्स वेरीफाई करने के बाद रेजिडेंट टाइप आपका कौन सा है वो आपको सेलेक्ट करना है, अपॉइंटमेंट टाइप अपडेट आपका रहेगा। यहाँ पर आपको आपका आधार कार्ड नंबर, नाम आपके आधार कार्ड का जो है वो आपको देना है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है आप इस कैलेंडर के माध्यम से आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो वेरिफिकेशन टाइप है उसमें डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, किस स्टेट का है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, किस डिस्ट्रिक्ट का है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, आधार सेवा केंद्र आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेलेक्ट आपको करना है कहाँ पर आप एडिट करवाना चाहते हैं। जैसे नाम में एडिट कराना चाहें तो आपको नाम और कौन सी आईडी प्रूफ आपको यहाँ पर देना होगा वो आपको यहाँ पर लिस्ट मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखिए जेंडर सेलेक्ट करना चाहें, चेंज करना चाहें, जेंडर कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप अपना मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं, मेल आईडी आप यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं, एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो अपना एड्रेस आप दे सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर दे सकते हैं, बायोमेट्रिक फ़ोटो या आयरिस फिंगरप्रिंट अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं।
अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, अगर आप दोनों चीज़ें मोबाइल नंबर या मेल आईडी दोनों ही अपडेट करना चाहें तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। आपने फ्रेंड्स जिस भी से यहाँ पर आपने ओटीपी को वेरीफाई किया है वो आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आधार सेवा केंद्र है उसमें आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी डेट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और जो भी फ्रेंड्स यहाँ पर स्लॉट यहाँ पर अवेलेबल है वो स्लॉट आपके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अवेलेबल स्लॉट ही आपको देखने को मिलते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स जो पेमेंट है वो अब आपको करना होगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपको ऑनलाइन का ऑप्शन मिलता है, आप ऑनलाइन को सेलेक्ट करेंगे, मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर कार्ड के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से जैसे भी पेमेंट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए आपकी जो कार्ड डिटेल्स हैं वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ से डाटा को प्रोसीड करेंगे और कार्ड की डिटेल्स को एंटर करने के बाद आप यहाँ पर जब प्रोसीड कर देते हैं, आपका जब पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा तो फ्रेंड्स एक कंफर्मेशन लेटर आपको मिल जाएगा जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद गिवन एड्रेस पर आप जा सकते हैं गिवन टाइम में जो भी आपने सेलेक्ट किया है। तो ये फ्रेंड्स दो ही तरीके हैं आपके आधार कार्ड को अपडेट करने के। या तो फ्रेंड्स आप आईपीपीबी की जो कि पोस्ट पेमेंट बैंक है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है, उसके माध्यम से कर सकते हैं, या फ्रेंड्स आप अपॉइंटमेंट लेकर जा सकते हैं आधार सेंटर पर। इसके अलावा कोई अदर ऑप्शन आपका नहीं है। तो मैंने आपको यहाँ पर सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है। बाकी की जानकारी आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.